हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। हाँ हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। देखिए बेटा, हमारे सिंह सर का जो मेन मोटो है, पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार सबको, उसी को आगे बढ़ाते हुए बेटा हम लोग आज 11th के पेपर का डिस्कशन शुरू करते हैं बेटा। संजय बेटा,
हार्मोन रिलेटेड आयोडीन करना नेम ऑफ हार्मोन LNG 20 और दूसरा कौन सा?
अच्छा
प्रोजेस्टासर्ट। दूसरा आ गया बेटा हमारा प्रोजेस्टासर्ट।
देखिए बेटा, फर्स्ट क्वेश्चन सेल डिवीजन से है। Longest phase of cell cycle M phase के लिए पूछा गया बेटा। देखो बेटा, अगर सेल साइकिल है तो इंटरफेज लॉन्गेस्ट हो जाएगी, लेकिन अगर उसमें एम फेज है तो उसमें सबसे बड़ी जो स्टेज होगी बेटा वो प्रोफेज होगी। ठीक बेटा, हम इस जो ये आपको इसके क्वेश्चन नंबर भी बेटा बताते जाएंगे, और जो इसमें अगर देखा जाए तो अकॉर्डिंग टू क्रोमोसोम के बेस पे प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज होता है, लेकिन ड्यूरेशन के आधार पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे प्रोफेज, टीलोफेज, मेटाफेज, एनाफेज। सबसे बड़ी स्टेज प्रोफेज हो गई बच्चों, अब उससे छोटी टीलोफेज हो गई, उससे छोट जो है बेटा देखिएगा मेटाफेज हो गई, और सबसे छोटी स्टेज जो है एनाफेज। तो बेटा इस जगह बेटा आंसर जाएगा तीसरा जाएगा बच्चों, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन लिया गया है एनसीईआरटी के बेटा, एनसीईआरटी के पेज नंबर 164 से लिया गया है, ये पॉइंट याद रखो बेटा, ठीक है। देखिए, specific number of chromosome restored individual by the process of, बच्चों देखिए यहाँ पे अगर आप देखें बेटा, जो क्रोमोसोम नंबर, देखिए क्रोमोसोम चेंज होता है, हाफ होता है मियोसिस के कारण, और उसका फिर दोबारा रिस्टोर जो होता है बेटा वो फर्टिलाइजेशन के कारण होता है बेटा। तो देखिएगा, तो इस जगह बेटा आंसर आपका जाएगा थर्ड जाएगा। और जो ये लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर बेटा 170 से, पेज नंबर 170, पेज नंबर 170 से लिया गया बेटा सेल डिवीजन के। तो देखिए, तो आप देखें change chromosome, half number chromosome is meiosis, और अगर मैं यहाँ पे कह दूं रिस्टोर आएगा तो फर्टिलाइजेशन बच्चों, ठीक।
क्या पहली जल्दी बताइए, क्या पहली
Best stage of structure, size and count the number of chromosome. बेटा अगर हमें आप बेटा क्रोमोसोम के बेस्ट साइज को स्टडी करना है, उसके स्ट्रक्चर्स को स्टडी करना है, मॉर्फोलॉजी को करना है, तो बेटा वो स्टेज होती है मेटाफेज। ठीक बच्चों, साइज, स्ट्रक्चर, मॉर्फोलॉजी, तो ये मुख्य स्टेज हो गई बेटा मेटाफेज में करते हैं, जिसमें स्पिंडल का फॉर्मेशन होता है बच्चों। ठीक है, तो इसका आंसर फर्स्ट जाएगा। और ये एनसीईआरटी के बेटा 165 पेज नंबर से लिया गया, पेज नंबर 165 से लिया गया है बच्चों।
वैसेक्टोमी बताइए, मेल की फीमेल में, वैसेक्टोमी मेल की फीमेल में, जल्दी बताइए, वैसेक्टोमी मेल की फीमेल में, वैसेक्टोमी
जी not phase बच्चों देखिएगा, आपने
not part of the system
बेटा Cell Cycle पढ़ी बेटा, उसमें देखा होगा एम फेज होती है। एम फेज में बेटा देखिएगा, अगर मैं बात करता हूं तो इसमें एम फेज है, G1 है।
ट्यूबेक्टॉमी में कहाँ इंसिजन लगाओगे? जल्दी बेटा बताओ, ट्यूबेक्टॉमी में कहाँ
देखिएगा बेटा, ये मैंने ये लिया बेटा, अगर मैं इसमें देखता हूं बेटा तो Cell Cycle को जो दिखाया जाता है वो जो है G1 S G2 और M phase को फिर बेटा उसमें प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज में डिवाइड किया और साइटोकाइनेसिस। तो देखिए G1 में बेटा क्या होता है, सेल जो है डिवीजन नहीं होता है और उसमें सेल एग्जिट कर जाती है, और एग्जिट करने के कारण बेटा जो जब एग्जिट करेगी उसे जी नॉट कहते हैं, इसे क्वेसेंट स्टेज भी कहते हैं, क्वेसेंट स्टेज भी बेटा कहते हैं। पॉइंट याद रखना बेटा, इसमें no cell division, no growth, but metabolism occurs, metabolism पाई जाती बेटा, मेटाबॉलिज्म अकर्स,
बेटा अगला अगला देखिए भाई, मैंने कहा पहली फर्स्ट ट्राइमेस्टर
मेटाबॉलिज्म प्रेजेंट होती बच्चों, इसलिए लाइव है। अगर बेटा इसके मान लो फिर कभी सेल डिवीजन का कैरेक्टर आया तो फिर ये इसी में आ जाएगी, जी नॉट से फिर G1 में ही आती बच्चों, ये पॉइंट याद रखना। तो एग्जिट भी करेगी G1 से, आएगी भी G1 में बेटा, और जब बेटा वो जी नॉट या क्वेसेंट स्टेज होगी तो उसमें ना सेल डिवीजन होगा ना सेल ग्रोथ होगी, केवल मेटाबॉलिज्म होगी, इसलिए लाइफ सेल होगी बेटा। तो इस जगह बेटा जी नॉट जो हो गया, ये देखिएगा बेटा, cell in this stage remain metabolically active, और ना सेल डिवीजन होगा ना ही बेटा इसमें सेल ग्रोथ होगी। और ये 104 नंबर का जो क्वेश्चन है ये बेटा एनसीईआरटी के पेज नंबर 164 से लिया गया है बच्चों, ठीक है बेटा।
सबने कर दिया, वाह क्या बात है गजब। यहाँ पर 2017। नेक्स्ट एंड लास्ट मेरा है बच्चों,
देखिए बेटा, how many mitotic divisions are required to do 250 cells. तो बेटा जब भी माइटोटिक सेल डिवीजन रिक्वायर हो उसमें नंबर ऑफ सेल्स जो होती हैं, जो नंबर ऑफ सेल्स दी जाती हैं बेटा उसमें -1 कर देते हैं बेटा। तो उस हिसाब से अगर देखेंगे तो 256 - 1 is equal to 255, ठीक। तो आंसर सेकंड जाएगा बेटा। एक मिनट, अगर मियोसिस पूछा जाए, मियोसिस के लिए पूछा जाए तो नंबर ऑफ सेल्स जो होंगी बेटा, number of cells divide by 4, उससे मियोसिस नंबर निकल आता है बच्चों। तो ये माइटोटिक के लिए हो गया। देखिए number of cells -1 is equal to total number of जो निकल आए बेटा जो सेल्स हैं। और अगर मियोसिस पूछा जाएगा तो टोटल नंबर ऑफ सेल्स जो होंगी उसमें 4 से डिवाइड करके निकालेंगे बच्चों, ठीक है। इस जगह बेटा एन जाएगा आंसर सेकेंड। और ये जो लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर 166 से लिया गया, एनसीईआरटी पेज नंबर 166 बेटा याद रखना बेटा।
तो मैं कर रहा हूँ बेटा, सभी को गुड नाइट, गुड नाइट बेटा, सभी को good night.
One select correct option respect to mitosis. देखिएगा बेटा यहां पे देखिए, chromatid separate but remain centre at this cell in anaphase, नहीं सेल एनाफेज बेटा ये अपोजिट पोल की ओर जाते हैं। क्रोमेटिड स्टार्ट बेटा, start chromatid start moving toward the opposite pole in telophase, नहीं बेटा ये भी नहीं होगा।
ठीक, Golgi complex endoplasmic reticulum are still visible at the end of prophase, नहीं बेटा ये सब डिसअपियर हो जाती हैं। ठीक, chromosome move to spindle equator and equator plate in metaphase. बेटा आप देखिए मेटाफेज प्लेट पे ही सेंट्रोमियर आ जाते हैं, यहीं पे क्रोमोसोम एलिग्न हो जाते हैं और ये स्पिंडल बन जाता है बेटा। और ये पूरा घटनाक्रम साइटोप्लाज्म होता है, क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इस समय तक डिसअपियर हो जाती है। तो 106 आंसर फोर्थ होगा बेटा। अब आगे आएंगे बेटा, जो which of the following statement is incorrect। देखो बच्चों, plant cytokinesis usually occurs by cell plate method. बेटा देखिए अगर यूजुअली अगर है तो वहां पे देखिए सेल प्लेट के द्वारा जो होता है प्लांट में साइटोकाइनेसिस होता है, लेकिन यूजुअली नहीं है बेटा। ठीक, देखिए spindle formation start prophase, spindle का जो होता है बेटा यहाँ पे इनकरेक्ट बेटा पूछा गया है। देखिए बच्चों, which of the following statement is incorrect है बेटा। तो यहाँ पे देखिएगा जो सेल प्लेट प्लांट में होता है और सेल फरो एनिमल में होता है। Spindle formation start in prophase, बड़ा ये ठीक है बच्चों। Cell plate formation start from side of the cell, देखिए और जो इसमें सेल प्लेट का अगर फॉर्मेशन बेटा होता है तो मिड से होता है और मिड से ये पेरीफेरल की ओर जाता है, तो ना कि साइड से बेटा। तो इस जगह इनकरेक्ट अगर देखा जाएगा बच्चों तो तीसरा जाएगा। New nuclear membrane is form telophase. बेटा देखिए reappear of nuclear membrane, reappear of organelles, ये सब टीलोफेज का कैरेक्टर है। तो यहाँ पे याद रखना बच्चों, तो ये सेंटर से पेरीफेरल जाता है और जबकि साइड से नहीं आता बच्चों। ठीक, तो इस जगह देखा है तो इनकरेक्ट होगा तीसरा बच्चों। और ये जो क्वेश्चन लिया गया है NCERT page number 166, page number 166, ये भी ध्यान रखना बच्चों। ठीक, देखो बेटा ये नहीं बड़ा बेटा, ये फिगर देखिए, डायग्राम देखिए बेटा। देखिए जब भी इस तरह की बात हो तो कुछ चीजें आपको बता दें, जब भी क्रोमेटिड्स not chromosome, देखिए माइटोसिस में अपोजिट पोल की ओर क्रोमेटिड जाते हैं, और ये तो इसके मतलब ये एनाफेज हो गई, ये जो हो गई बेटा, ये जो हो गई एनाफेज हो गई, ये एनाफेज हो गई बेटा, एनाफेज अपोजिट पोल की ओर बच्चों एनाफेज में बच्चों जाते हैं, ठीक। और बेटा यहाँ पे देखिएगा ये फिगर जो है एनाफेज स्टेज का दिखाया गया है बच्चों, ठीक। तो ये डायग्राम आप समझ गए। और एक बात और सुनो बेटा, जो ये एस्टर रेज हैं, एस्टर रेज ये भी याद रखें, एस्टर रेज बच्चों जो होती हैं ये बेटा एनिमल सेल का करेक्टर है। मतलब जो ये आप देख रहे हो एनिमल माइटोसिस है, ये एनिमल माइटोसिस हो गई बच्चों, ठीक है बच्चों। Onion root tip, onion root tip cell है 2C DNA, ये amount of DNA, M phase mitosis and how much DNA contain G1 and G2। बच्चों देखिएगा, अगर हम यहाँ पे G1 और G2 की बात करते हैं बेटा, तो आप ये देखेंगे, देखिएगा अगर मैं इसको ग्राफिकल रूप से दिखाऊं बच्चों तो देखिएगा यहाँ पे DNA 2C मान लिया मैंने है, तो ये हो जाएगा G1 stage, इसके बाद S stage आएगी, S stage में 2C change into 4C हो जाएगा बच्चों। फिर बेटा G2 आएगा, G2 stage में 4C ही देखिएगा, तो यहाँ पे 2C है, यहाँ 2C change into 4C है, यहाँ पे 4C है, और इसके बाद जो बेटा आता है M phase आती है, इसमें जो है 4C change into 2C stage. ये पॉइंट याद रखना है बेटा। तो G1 में बेटा 2C आ रहा है और G2 में 4C आ रहा है। आप देख सकते हैं ग्राफ को भी आप लोग बना लीजिए अगर ना बनाओ, ठीक है बच्चों। देखिए यहाँ अमाउंट ऑफ DNA हो गया, यहाँ बेटा सेल साइकिल की स्टेजेस हो गई, 2C 2C change into 4C S stage, 4C रहेगा बेटा G2 में, और बेटा 4C से 2C हो जाएगा M phase में। जो अगर ये देखा है तो ये हो जाएगा 2C4 answer second बेटा। और जो ये लिया गया है NCERT के पेज नंबर 164 से लिया गया है बच्चों, ठीक है बेटा, याद रखना, आंसर सेकेंड हुआ। Next question, duration of cell cycle yeast is, बच्चों देखिए अब ये तो बच्चों आपको याद करने वाला है बेटा, ठीक है। और जो ईस्ट में जो होता है ड्यूरेशन जो होता है बेटा वो 90 मिनट्स का होता है। ईस्ट में जो होता है ड्यूरेशन जो है ये जो है 90 मिनट्स का होता है। अगर ह्यूमन में आता है तो 24 आवर्स, ह्यूमन में 24 आवर्स होता है। इसमें 23 आवर्स का इंटरफेज है बेटा, इंटरफेज होता है, और 1 आवर का बेटा सेल डिवीजन एम फेज होता है। ये पॉइंट आप लोग याद रखेंगे बेटा, ठीक है। तो इसका आंसर 4 जाए। ये जो क्वेश्चन लिया गया है वो ये लिया गया पेज नंबर 163, पेज नंबर 163 से लिया। ये पॉइंट भी आप लोग याद है किस पेज से क्वेश्चन लिए गए। ये देखें, देखिए which of the following state key events of anaphase. बच्चों देखिएगा इसमें देखिए सेंट्रोमियर स्प्लिट होगा, क्रोमेटिड सेपरेट होते हैं, ठीक बच्चों, chromatid move to opposite pole की ओर जाते हैं। तो इसमें क्रोमोसोम जो है बच्चों वो क्रोमेटिड में चेंज होते हैं, पहली बात, ठीक। क्रोमेटिड सेपरेट हो गए, इसका क्रोमेटिड जो है वो अपोजिट पोल की ओर जाके एक्युमुलेट होते हैं बच्चों। तो इस जगह आंसर बेटा चौथा जाएगा, ऑल ऑफ the above होगा। और जो ये लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर 160, पेज नंबर 160 से लिया गया, ये पॉइंट याद रखना बच्चों, ठीक। देखेंगे बच्चों इक्वेशनल डिवीजन, बच्चों देखिए इक्वेशनल डिवीजन उसे कहते हैं जिसमें सेल डिवीजन हो और उसके बाद क्रोमोसोम की नंबर चेंज ना हो। आप देखिएगा अगर हम मान लीजिए कोई भी सेल है, चाहे देखिएगा चाहे बेटा ये देखिए 2n है, अगर इसमें माइटोसिस डिवीजन से दो सेल बनी तो इसमें भी 2n है, 2n आ रहा बेटा। अगर मान लीजिए हैप्लॉइड है, इसमें माइटोसिस डिवीजन हुआ, इससे भी जो सेल बनी तो क्रोमोसोम की संख्या चेंज नहीं होती बेटा, इसे इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं। मतलब देखिएगा पेरेंटल टू डॉटर सेल में जो बनती हैं, प्रोजेनी सेल्स जो बनती हैं, उसमें क्रोमोसोम की संख्या चेंज नहीं होती है, इसलिए बेटा हम इसे इक्वल, इसे हम बेटा इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं। ये देखिए सोमैटिक लोअर प्लांट्स में भी होता है, हैप्लॉइड सेल में होता है मैंने बताया, और डिप्लॉइड सेल में भी होता है। तो इसका आंसर बेटा जाएगा ऑल ऑफ the above, ठीक है। तो इसका answer all of the above जाएगा। और ये जो लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर 167 से लिया गया है, पेज नंबर 167, ये पॉइंट याद रखेंगे बच्चे मेरे, ठीक है। देखिएगा बेटा animal cells cytokinesis achieve by, बच्चों देखो प्लांट सेल में साइटोकाइनेसिस सेल प्लेट बीच में बनता, वो पेरिफेरल जाता है, और एनिमल सेल में साइटोकाइनेसिस जो सेल मेम्ब्रेन है वो अंदर को सेल फरो बनाती है। ये पॉइंट आपको याद रखना बेटा, ठीक। तो अब आप खुद ही देखिएगा, in animal cell cytokinesis achieve by, तो तुरंत देखिएगा नो, ये बात नहीं होगी। अपीयरेंस ऑफ फरो या सेल फरो होगा इन प्लाज्मा मेम्ब्रेन। बच्चों देखिए अगर मान लीजिए मैं एनिमल सेल को दिखाऊं तो इस तरह से मैं दिखा सकता हूं। ये देखिए ये साइटोकाइनेसिस हो रही, ये पेरिफेरल टू सेंट्रल होता है, बट और इस प्रकार से सेल मेम्ब्रेन मिल जाएंगे तो ये अलग हो गया, ये अलग सेल, दो डॉटर सेल्स बन गई। तो यहाँ पे सेल फरो के द्वारा जो है एनिमल सेल में जो साइटोकाइनेसिस होती है, और सेल प्लेट के द्वारा प्लांट सेल में होती है बच्चों। और ये जो क्वेश्चन लिया गया है 113 जो लिया गया है बेटा, ये एक 166 पेज नंबर 166 से लिया गया है बच्चों, ठीक है। Which stage of histone protein synthesis in eukaryotic cell? बच्चों देखिएगा अगर जीवन की बात देखिएगा, G1 है, S है, G2 है, M है बच्चों। देखिएगा इसमें आरएनए अदर प्रोटीन होता है, एस फेज में हिस्टोन प्रोटीन, डीएनए, डीएनए replication और सेंट्रियोल रेप्लिकेशन।
सेंट्रियोल रेप्लिकेशन, ये दोनों होता है बच्चों। देखिएगा बच्चों, ये दोनों घटनाक्रम साइटोप्लाज्म होते हैं और ये जो घटनाक्रम होता है न्यूक्लियोप्लाज्म होता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो साइटोप्लाज्मिक डुप्लीकेशन सेंट्रियोल हो गया, एनिमल सेल है अगर, और हिस्टोन प्रोटीन फॉर्मेशन हो गया, और डीएनए का जो होगा इन न्यूक्लियस में होगा। तो ये एस फेज में आएगा बच्चों, एस फेज, ठीक है, 114 ड्यूरिंग एस फेज हो गया। और जो ये क्वेश्चन जो लिया गया है ये 163 से लिया गया है, पेज नंबर 163 एनसीईआरटी से बच्चों लिया गया है, ठीक बच्चा। Mitosis is the process by which eukaryotic cell, ठीक बेटा देखिएगा यहाँ पे देखिए, अगर यूकैरियोटिक सेल में माइटोसिस होती है तो उनकी संख्या बढ़ाने के लिए होती है, ग्रोथ के लिए होती है। तो इस जगह बेटा हो जाएगा, इस जगह हो जाएगा बच्चों मल्टीप्लाई, ठीक है बेटा, मल्टीप्लाई या ग्रोथ के लिए होता है बेटा। 115 जो लिया गया है ये एनसीईआरटी 64 से लिया गया है, पेज नंबर 164, ये पॉइंट याद रखेंगे बच्चों हमारे। चूज the mismatch pair, बच्चों देखो 116 मिसमैच पेयर की बात आ रही बेटा, देखेंगे तो सबसे पहले देखिएगा G1 DNA synthesis नहीं होता है बेटा। डीएनए सिंथेसिस जो होती है बच्चों ये जो पाई जाती है ये एस फेज में होती, एस फेज। पहली बात करें G2 phase protein सही है बच्चों, एस फेज सेंट्रोडुप्लेशन अभी मैंने बताया, साइटोकाइनेसिस साइटोप्लाज्म डिवीजन होता है अभी मैंने बताया बेटा, ठीक है। तो इस जगह बेटा जो होगा, जो मिसमैच होगा ये पहला होगा, तो 160 का फर्स्ट आंसर होगा बेटा, याद रखें बच्चों। और ये जो लिया गया है एनसीईआरटी पेज नंबर 163 से लिया गया है, एनसीईआरटी के पेज नंबर 163 से लिया गया है, ठीक बेटा। सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस इन्वॉल्व्स, देखिए सबसे पहले ये ग्रोथ के लिए होता है बेटा, सेल रिपेयर में होता है, ठीक, और जेनेटिक जो होता है आइडेंटिकल जेनेटिक कॉम्प्लीमेंट होता है, मतलब इसमें जेनेटिक वेरिएशन नहीं होता है। तो इस जगह बेटा आंसर जाएगा चौथा बच्चों, ठीक है। और ये जो लिया गया है ये एनसीईआरटी के पेज नंबर जो है 167 से लिया गया है, Page number 167 से लिया गया है बेटा। ठीक, तो इस जगह बेटा आंसर होगा all of the above. Which are the following stage chromosome minimum coiled. बच्चों देखिए मिनिमम जो क्वाइल्ड होते हैं बच्चों वो पाए जाते हैं सेल साइकिल की इंटरफेस में। ठीक है बेटा, सेल साइकिल की इंटरफेस में होते हैं बच्चों, इंटरफेस में होते हैं बेटा। और जैसे सेल डिवीजन एम फेज आता है वैसे ही ये बेटा कंडेंस होने लगते हैं और इनकी क्वाइलिंग खत्म होने लगती है बेटा। तो इस जगह आंसर जाएगा बेटा आंसर फर्स्ट। और ये जो लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर 163, पेज नंबर 163 से बच्चों लिया गया है बच्चों। बेटा देखिएगा बेस्ट मटेरियल स्टडिंग माइटोसिस, अगर बेस्ट मटेरियल की बात करते हैं बेटा तो सबसे ज्यादा माइटोटिक डिवीजन जो होता है वो रूट टिप पे होता है। अगर रूट टिप आंसर ना हो तो सूट टिप होगा बेटा। तो इस जगह रूट टिप दिया गया है, तो इस जगह अगर आप देखेंगे बच्चों, ठीक, तो रूट टिप जो हो जाएगा बेस्ट मटेरियल हो जाएगा। ठीक बेटा, गैमीट फॉर्मेशन नहीं, सूट टिप नहीं, इसके बाद अगर आएगा सूट टिप होगा और लीफ टिप नहीं होगा बेटा। तो इस बेस्ट मटेरियल जो होता है रूट टिप हो गया बच्चों। और ये जो लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर 164 से, एनसीईआरटी के पेज नंबर 164, ये पॉइंट याद रखो बेटा। During anaphasic movement of chromosome, anaphase देखिएगा centromere of each chromosome, centromere of each chromosome directed towards the pole and the leading to edge of the arms, chromosome के arms बेटा, arm of the chromosome trail behind। तो इस जगह बेटा आंसर जाएगा आपका फर्स्ट हो गया बेटा, 120 फर्स्ट हो गया। और ये लिया गया एनसीईआरटी के पेज नंबर 165 से लिया गया है बच्चों। ठीक है बेटा। Cells division in 1 minute is cell division time is 1 minute.
1 minute. In 20 minutes एक कल्चर ट्यूब मीडियम जो है 1/4 होती है बेटा। अब when tube will fully filled बेटा देखिएगा, अब आप यहाँ पे एक बात को देखें बेटा, देखें अगर यहाँ पे देखें 20 मिनट पे हर बार डबल हो जाता, तो 20 मिनट पे बेटा 1/4 हुआ, 1/4 हो रहा है। 21 मिनट पे बेटा ये आधी भर जाएगी, 22 मिनट पे ये फुल हो जाएगी, फुल। तो देखिए चूंकि इसका हर मिनट पे डबल हो रहा है, ठीक है, division of time is 1 minute, in 20 minutes में एक कल्चर प्लेट है 1/4 है बेटा, तो 21 में हाफ, 22 में बेटा फुल हो जाएगी। तो इस जगह बेटा आंसर जाएगा सेकेंड, ये आप समझ गए होंगे बच्चों, ठीक है। जो बेटा ये लिया गया है, ये लिया गया है एनसीईआरटी के बेटा 164, एनसीईआरटी के पेज नंबर 164 से लिया गया बच्चों, ठीक है बेटा। At which stage mitosis centrosome begin to move towards the opposite pole of the cell? बच्चों देखिए सेंट्रोसोम का मतलब सेंट्रियोल जो होते हैं अपोजिट पोल की ओर जो शुरू होते हैं बच्चों, वो होते हैं प्रोफेज में और पहुंच जाते हैं मेटाफेज में। तो इस जगह बेटा अगर आप देखें बच्चों तो ये हो जाएगा प्रोफेज और पोल पे पहुंच जाएंगे ये मेटाफेज पे बच्चों, ठीक है। तो इस जगह आंसर प्रोफेज होगा बेटा, और ये लिया गया है बट एनसीईआरटी के पेज नंबर 164 से, एनसीईआरटी पेज नंबर 164, ठीक बेटा। Which of the following statement is correct? देखिए बच्चों, cell growth result in the disturbing ratio between nucleus and cytoplasm, cell of the upper layer of epidermis cell lining of the gut, blood cells being constantly replaced, mitotic, ये भी दोनों बात सही है। Mitotic division in the meristematic tissue, यहाँ पे भी बेटा देखा जाए तो तीनों जगह ही बेटा ग्रोथ ऑफ सेल्स के लिए, एपिडर्मिस के रिपेयर के लिए, गट की रिपेयर के लिए, ब्लड के सेल के फॉर्मेशन के लिए और माइटोटिक डिवीजन मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में सभी बेटा माइटोटिक डिवीजन होता है। इस जगह बेटा आंसर जो होगा चौथा जाएगा बेटा, फोर्थ जाएगा, और जो ये 123 जो है ये क्वेश्चन जो लिया गया है एन पेज नंबर 167 से बेटा लिया गया, एनसीईआरटी याद रखेंगे बच्चों, ठीक है। आगे आएंगे बेटा, which of the following event term is cell cycle। देखो बेटा, which of the following event term cell cycle, cell duplicate genome, मालूम है डीएनए रेप्लिकेट करता है, synthesis of other constituent cell, आपको मालूम है कई स्ट्रक्चर्स और बनते हैं, eventually divide in two daughter cells, cell cycle M phase में डिवीजन होता है बच्चों। तो जो ये होगा बेटा, इस जगह देखा जाए तो चारों ही चीज आती है। देखिए बेटा, ये चीज जो है एम फेज की है, ये दोनों चीजें हैं ये इंटरफेस की हैं। इंटरफेस में आपको जीनोम का डुप्लीकेशन जो होता है बेटा वो एस डीएनए का वो एस फेज में होता है, लेकिन और भी आरएनए इनका भी जो डुप्लीकेशन होता है वो G1 और G2 में होता है बच्चों। और इसका अदर कॉन्स्टिट्यूएंट जैसे हिस्टोन प्रोटीन है, स्पिंडल प्रोटीन है, इनका ही फॉर्मेशन होता है। तो ये घटनाक्रम इंटरफेस का हो गया, ये एम फेज का। आंसर आल आप देव। 124 जो लिया गया है बेटा, ये लिया गया है 162, पेज नंबर 162 याद रखेंगे बच्चों, ठीक। देखिएगा, cell growth in a terms of cytoplasm increase. बेटा देखिए, ये एक बेटा जो होती कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस होती है, जो सेल ग्रोथ जो है एक ये देखा जाए कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस होती है बच्चों, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है। अगर ग्रोथ होनी है तो साइटोप्लाज्म बढ़ेगा, फिर इसका न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म की जो है रेशियो ब्रेक होगा, जिसके कारण सेल डिवीजन स्टार्ट होता है बच्चों। तो यहाँ पे बच्चों हो जाएगा कॉन्टिन्यूअस, आंसर फर्स्ट जाएगा, ठीक है बेटा। तो और ये लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर 162 से लिया गया, पेज नंबर 162 से लिया गया है बच्चों, ठीक। नेक्स्ट बेटा देखिए, interphase represent a phase between two successive. देखो बच्चों, देखिए G1 S G2, ये इंटरफेस एम आ गया, फिर आया G1 S G2 M आ गया, ये आ गया इंटरफेस। अब आप बच्चों बताओ, interphase represent between two successive M phase. अब आप खुद ही देख सकते हो बेटा, ये एम फेज के बीच में आ रहा है, तो जो कि माइटोटिक फेज होता है, और आंसर थर्ड होगा बेटा इसका। और ये 126 जो है ये लिया गया पेज नंबर 163 से, पेज नंबर 163 से लिया गया बेटा। Cell cycle of human cell division interphase duration percentage is, बेटा देखो आपको मालूम है कि मैंने बताया है कि जो 20 ह्यूमन सेल में 24 आवर की सेल साइकिल है, इसमें बेटा इंटरफेज 23 आवर्स की है, एम फेज जो है 1 आवर की है, और ये जो देखा जाए तो मोर देन 95% जो है ये ड्यूरेशन परसेंटेज को कवर करता है, ड्यूरेशन जो है टाइम ड्यूरेशन को कवर करता है। इस जगह बेटा जो है आंसर जाएगा सेकेंड, और ये जो लिया गया है 127 जो लिया गया है बेटा, ये पेज नंबर 163 से लिया गया है, पेज नंबर 163 से लिया गया है बच्चों, ठीक है। Which of the following phase does not come under interphase? बेटा देखिए G1 आता है, S आता है, G2 interphase हो गया, ये M phase में आता है तो माइटोसिस नहीं आएगा बच्चों। 128 का आंसर फोर्थ जाएगा बेटा, और 128 जो क्वेश्चन लिया गया है ये 63 से लिया गया है, 63 से लिया गया है, पेज नंबर 163 से लिया गया है बच्चों। During which of the following phase all chromosome lie equator with one chromatid of each chromosome connected by kinetochore to spindle fiber of one pole and sister chromatid connected by the kinetochore spindle fiber from opposite pole। बेटा देखिए अगर आप यहाँ पे देखें बच्चों तो इन्होंने अगर ये देखिए ये अगर बात कर रहे हैं बच्चों, देखिएगा इसको, ये इक्वेटर हो गया, यहाँ सेंट्रोमियर क्रोमोसोम हो गए, यहाँ पे क्रोमोसोम हो गया, ये काइनेटोकोर हो गया, ये पोल हो गया, पोल से ये स्पिंडल फाइबर हो गए, ये स्पिंडल फाइबर हो गए बेटा, ये पोल हो गया। इसी प्रकार से इधर आप देखिए ये पोल हो गया। तो ये जो बात हो रही है आप देखिए ये हो रही है मेटाफेज स्टेज की, और मेटाफेज की सारी प्रोसेस बच्चों याद रखना ये साइटोप्लाज्म में चलती है बेटा, ठीक है। आंसर होगा इसका एन, सॉरी इसकी सारी प्रोसेस जो होती है मेटाफेज में होती है, मैंने अभी बोला, ठीक है। तो आंसर इसका सेकंड जाएगा 129। और ये जो क्वेश्चन लिया गया है 100 पेज नंबर 165 से लिया गया है, पेज नंबर 165 से लिया गया बच्चों, ठीक है बेटा। देखिएगा karyokinesis not by cytokinesis. मान लीजिए कोई सेल है उसमें कैरियोकाइनेसिस तो होती चली जा रही और साइटोकाइनेसिस नहीं हो रही, जिसके कारण बेटा वो चीज हो जाती है मल्टी न्यूक्लिएट हो जाती है, और मल्टी न्यूक्लिएट को बेटा हम सिंसाइटियम कहते हैं। इसे बेटा क्या कहते हैं? सिंसाइटियम। जैसे आपने बेटा पढ़ा होगा न्यूक्लियर इंडोस्पर्म, जो liquid nuclear endosperm of coconut, ये पॉइंट याद रखो बेटा, ये एग्जाम्पल है और ये सिंसाइटियम होता है बेटा। 130 जो लिया गया है ये लिया गया है पेज नंबर 161 से लिया गया है, पेज नंबर 161 से लिया गया है, पेज नंबर 161 याद रखो बच्चों। Observe chiasmata, most appropriate stage in meiosis would be. बेटा देखिएगा क्याज्मेटा बेटा वो जगह होती है जहां पे बेटा क्रॉसिंग ओवर हो चुकी होती है। तो क्रॉसिंग ओवर बच्चों होती है बेटा पैकेटीन में, और जो क्याज्मेटा बनता है ये डिप्लोटीन में बनता है। इस जगह जो आंसर जाएगा डिप्लोटीन जाएगा। क्याज्मेटा वो जगह है जहां क्रॉसिंग ओवर हो चुका है, ठीक है। तो 131 का थर्ड होगा, और इसका जो है पेज नंबर 168, पेज नंबर 168 याद रखेंगे बच्चों। नेक्स्ट बेटा
अच्छा बताइए, ये सिंगल
Meiosis, how many times nuclear division? Meiosis बेटा दो बार न्यूक्लियर डिवीजन होता है, दो बार साइटोप्लाज्म का डिवीजन होता है, तो इसे कहें 2 टाइम्स कैरियोकाइनेसिस, 2 टाइम्स साइटोकाइनेसिस। तो इसका आंसर बेटा सेकंड जाएगा, आपको मालूम बच्चों, ठीक है। और ये जो लिया गया 132 लिया गया है, 167, पेज नंबर 167 से लिया गया है, पेज नंबर 167 से बच्चों लिया गया है। पेयरिंग ऑफ होमोलॉगस क्रोमोसोम, देखिए बेटा, pairing of homologous chromosome form bivalent occur in zygotene, ठीक बेटा, and this pairing is called, इसे सिनेप्सिस कहते हैं। पेयरिंग ऑफ क्रोमोसोम्स को बेटा हम जो होमोलॉगस क्रोमोसोम है उनको हम सिनेप्सिस कहते हैं, और ये घटनाक्रम जो है जाइगोटीन का होता है। और अगर इसमें पेयर में दो आर्म, दोनों क्रोमोसोम में अगर दो आर्म नजर आ रही हैं तो बाइवैलेंट कहेंगे, अगर दो से ज्यादा नजर आ रही हैं बेटा दो दो, तो उसे टेट्राड कहते हैं। ये डिपेंड करता है क्रोमोसोम में। अगर हम क्रोमोसोम को देखेंगे तो बाइवैलेंट है, उनके क्रोमेटिड को अगर अलग अलग देखेंगे तो टेट्राड हो जाएगा, ठीक है। 133 4 होगा, और ये लिया गया है बेटा 168 से, 168, पेज नंबर 168, पेज नंबर भी आपको ध्यान रखना है बेटा। देखिएगा कैसे कहां से क्वेश्चन एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन चल रहा है बेटा। ये देखिए, short stage between meiosis and meiosis second, बेटा देखिएगा आप याद रखो, इन पहले इंटरफेज है, इंटरफेज, फिर मियोसिस फर्स्ट, फिर इंटरकाइनेसिस, इंटरकाइनेसिस, इसके बाद मियोसिस सेकेंड। बच्चों ध्यान दो, इसमें G1 S G2 M, इसमें बेटा S stage absent, S stage जो होती है वो एब्सेंट होती है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। Interphase meiosis first, interkinesis and meiosis second. और इंटरकाइनेसिस शॉर्ट है, इसमें एस फेज एब्सेंट मतलब डीएनए का रेप्लिकेशन दो मियोसिस के बीच में नहीं होता, जो रेप्लिकेशन होता है मियोसिस फर्स्ट के बीच पहले ही होता है। तो इस जगह बेटा आंसर जाएगा सेकेंड, इंटरकाइनेसिस हुआ। और 134 जो क्वेश्चन लिया गया है वो लिया गया 169 से, पेज नंबर 169 याद रखेंगे मेरे बच्चे, ठीक है।
During gamete formation enzyme recombinase participate. बच्चों देखिएगा, देखो रिकॉम्बिनेज जो है ये प्रोफेज फर्स्ट की पैकेटीन स्टेज में नोडुल्स पाए जाते हैं, उनमें रिकॉम्बिनेशन नोडुल होते हैं और रिकॉम्बिनेशन नोडुल के अंदर एंजाइम होता है रिकॉम्बिनेज, जिससे बेटा क्रॉसिंग ओवर होता है। तो ये घटनाक्रम हो गया, बहुत सरल क्वेश्चन है बेटा, देखिएगा ये देखिए ये जो हो गया बहुत ही सरल है। देखिए यहाँ पे देखें तो ये प्रोफेज फर्स्ट की बात है, क्योंकि प्रोफेज फर्स्ट की जो क्रोमोसोम के बिहेवियर के बेस पे 5 सब स्टेज में दिया गया है, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. लता जरा पानी दे देना, लता मतलब आपको मालूम ही है, लेप्टोटीन है, जरा मतलब जाइगोटीन है, जरा पानी मतलब पैकेटीन है, दे मतलब डिप्लोटीन है, देना मतलब जो है डाइकाइनेसिस है। तो इस जगह पे प्रोफेज फर्स्ट हो जाएगा बेटा। ये जो है सेकेंड आंसर, और ये 135 जो है ये एनसीईआरटी के पेज नंबर 168 से लिया गया है, पेज नंबर 168 आपको मालूम होना चाहिए बेटा। ठीक, आगे आएंगे बच्चों, जैसे टर्मलाइजेशन, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स, कियाज्मेटा, ये टर्म जो रिलेटेड है ये किससे रिलेटेड है? मियोसिस फर्स्ट से है बेटा। बेटा मियोसिस फर्स्ट में टर्मलाइजेशन जो होता है डाइकेनेसिस में होता है, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स स्टार्ट डिप्लोटीन है, लेकिन एग्जैक्ट क्लियर दिखता है पैकेटीन में, डिसअपियर होता है डिप्लोटीन में, और कैस्मेटा जो फॉर्मेशन होता है डिप्लोटीन में। तो ये सारी स्टेज मियोसिस फर्स्ट की आती है बेटा। 136 जो होगा ये क्वेश्चन लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर 168 से, पेज नंबर 168 से याद रखेंगे बच्चों। नेक्स्ट बेटा,
कितना होता है, कितना परसेंट हमारे पास
prophase of first meiotic division typically longer and complex, it is subdivided 5 sub stage. Very good, 5 sub stage हैं, 5 फेजेस हैं, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and dikaryon. Which are the following statement incorrect about these phases? बेटा अगर आप देखें तो आप यहाँ पे देखिएगा, formation of synaptonemal complex seen in diakinesis, यही बात सबसे पहले गलत है। मैंने आपसे कहा सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स जो है ये अपीयर है जो होता है जाइगोटीन में, डिस्टिंक्ट होता है पैकेटीन में, डिसअपियर जो होता है वो डिप्लोटीन में होता है। तो इस जगह पे ये बात गलत आ रही है बेटा, ठीक। देखिए compaction chromosome continue toward the leptotene, very सही है बेटा, क्योंकि अर्ली प्रोफेज स्टेज होती है। Diakinesis stage is marked by termination of chiasmata. हाँ, जो देखिए जो मूवमेंट, जो यहाँ पे क्यास्मेटा का मूवमेंट होता है उसी को टर्मिनलाइजेशन कहते हैं, और ये डाइकाइनेसिस की स्टेज होती है बच्चों। तो इस जगह पे जो बेटा इनकरेक्ट जाएगा फर्स्ट जाएगा, और ये जो होगा एनसीईआरटी के पेज नंबर 168 से लिया गया, पेज नंबर 168 से लिया गया है, पेज नंबर 168 से बच्चों लिया गया है। सिनेप्सिस अकर्स बिटवीन, बच्चों देखिए pair of homologous chromosome is known as synapsis. तो बेटा यहाँ पे देखिएगा तुरंत होमोलॉगस क्रोमोसोम है, अगर देखिएगा यहाँ पे एक क्रोमोसोम ये हो गया बेटा, एक क्रोमोसोम ये हो गया, इस पेयरिंग को ही बेटा हम बेटा जो कहते हैं सिनेप्सिस कहते हैं, और इसमें होमोलॉगस क्रोमोसोम होते हैं बेटा, ठीक है। तो 138 जो है इसका होगा आंसर थर्ड। और ये जो क्वेश्चन लिया गया है ये लिया गया है एनसीईआरटी के बेटा पेज 168 से, वह ज्यादा बहुत इंपॉर्टेंट, इससे आपको पेज का भी अंदाजा लग जाए किस कौन सा पेज ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों। देखिए involving of homologous chromosome and recombination between them, बेटा ये जो घटनाक्रम है बेटा ये जो होता है मियोसिस में होता है। मियोसिस में ही आपको मालूम है होमोलॉगस क्रोमोसोम जो होते हैं वो बेटा पेयरिंग करते हैं। और अभी मैंने आपसे बात की है जो वो सिनेप्सिस बनाते हैं, सिनेप्सिस के बाद सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स होता है, इसका रिकॉम्बिनेशन नोडुल उसमें डेवलप हो जाते हैं, और रिकॉम्बिनेशन नोडुल में रिकॉम्बिनेशन एंजाइम होता है जो कि जेनेटिक मटेरियल को या डीएनए के पार्ट को एक दो एक्सचेंज कराता है, और इसी को बेटा हम क्रॉसिंग ओवर कहते हैं। जहां क्रॉसिंग ओवर हो चुका होता है वहां पे जब क्रोमोसोम ऐड करे रहते हैं उसको बेटा हम कैस्मेटा कहते हैं। जैसे जैसे बेटा डिप्लोटीन खत्म होती है कैस्मेटा का मूवमेंट सेंट्रोमियर से टीलोमियर की होता है, इसे हम डाइकैनियासिस कहते हैं बच्चों, समझे बच्चों। तो इस जगह आंसर 139 का सेकंड जाएगा, और 139 जो क्वेश्चन है ये बेटा जो लिया गया है वो इस 167 से लिया गया है, पेज नंबर 167 से बेटा लिया गया है।
At which meiotic division nuclear membrane nucleus reappear. बच्चों ध्यान दो, देखिएगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस रीअपियर जो होते हैं बच्चों ध्यान रखना, ये जो होते हैं टीलोफेज में होते हैं। किसमें होते हैं बच्चों? टीलोफेज में। जो अगर ये देखा जाए तो वन टीलोफेज हो गया बेटा, टीलोफेज, ठीक। देखिए डिसअपियर आए प्रोफेज फर्स्ट अगर इस जगह है, रीअपियर आए तो टीलोफेज आए, ठीक। ये पॉइंट आपको याद रखना बच्चों। और जो ये होगा टीलोफेज फर्स्ट होगा। और ये जो क्वेश्चन 140 जो लिया गया है वो लिया गया 169, पेज नंबर 169 से लिया गया है, ठीक बच्चों। Which stage characterized by appearance of recombination nodule. बेटा अभी आपसे चर्चा कर चुके हैं, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल जो होता है ये बेटा जो पाया जाता है क्रॉसिंग ओवर पैकेटीन स्टेज में, ठीक है। अब देखिएगा तो ये जो पैकेटीन स्टेज याद रखना, कई बार अभी तक डिस्कशन कर चुके, बता दिए। और ये जो क्वेश्चन लिया गया है ये 168 पेज से लिया गया है बच्चों, ठीक। आगे आएंगे,
मारना नहीं है, मारिए ना, हिम्मत दिखाइए ना,
देखो बेटा, oocyte of some vertebrates which stage last for month और years। जो ये स्टेज है बेटा ये होती डिप्लोटीन। कौन होती बेटा? डिप्लो। इसीलिए कुछ जीवों में अगर मियोसिस की सबसे बड़ी स्टेज की बात की जाए तो डिप्लोटीन स्टेज होती, उससे छोटी जो होती पैकेटीन होती, उससे छोटी जो होती डाइकेनेसिस होती, और सबसे छोटी जो होती लेप्टोटीन होती, और उससे जस्ट बड़ी जो होती वो जाइगोटीन होती। तो सबसे बड़ी स्टेज डिप्लोटीन हो गई और सबसे छोटी जो हो गई वो लेप्टोटीन हो गई बेटा, ठीक। 142, और ये 142 जो लिया गया है पेज नंबर 168 से लिया गया है, 168 पेज नंबर 168 से लिया गया है बेटा।
कभी हार नहीं मानना पड़ता। सारी परेशानी की दवा, हर एक परेशानी की दवा क्या है? जब भी परेशान होइए, जब के
देखिए मियोसिस इन्वॉल्व, बेटा देखिएगा मियोसिस मैंने आपसे कहा दो बार कैरियोकाइनेसिस होती है, दो बार साइटोकाइनेसिस होती है, मतलब न्यूक्लियस का दो बार डिवीजन है और साइटोप्लाज्म का दो बार डिवीजन है। तो इसे बेटा कहेंगे sequence meiosis involve two sequential cycle of Two and nuclear and cell division, यहाँ पे साइटोप्लाज्म डिवीजन होना चाहिए बच्चों। 2 sequence cycle of nuclear and 3 no, 3 no, 1 sequence cycle no। बेटा पहला आंसर होगा इसका 143 का पहला आंसर बेटा होगा, ठीक है। और 143 का जो क्वेश्चन लिया गया 67 से लिया गया, पेज नंबर 61 67 से लिया गया बेटा। Characteristic feature of diplotene stage of meiosis recognized by dissolution of synaptonemal complex, सही है बेटा। Homologous chromosome bivalent start separate, ये भी बात सही है। अक्रॉस लाइक स्ट्रक्चर क्या बेटा, ये भी बात सही बेटा। तो इस जगह बेटा आंसर जाएगा ऑल ऑफ the above, ठीक है बच्चों। 144 बच्चे देखेंगे, 144 का ये पेज नंबर 168 से लिया गया है, पेज नंबर 168 से बच्चों लिया गया है। In which among following stage marked by termination of chiasmata, बेटा कैस्मेटा के मूवमेंट को टर्मिनेशन कहते हैं, और ये जो घटनाक्रम होता है ये डाइकैनियासिस का होता है। ये जो घटनाक्रम है बेटा डाइकैनियासिस। 145 का जो ये क्वेश्चन जो लिया गया है बेटा 167 पेज से, पेज नंबर 167 से लिया गया है diakinesis. Movement of chiasmata is known as termination, point याद रखना मेरे बच्चों, ठीक है। 146 बेटा देखेंगे, अगर आप इसमें देखें the stage between two successive M phase is called interphase. बच्चों देखिए दो एम फेज के बीच की जो स्टेज है उसे इंटरफेज कहते हैं बच्चों, ये बात सही है, ठीक है। देखेंगे meiosis initiated immediate after cytokinesis, ठीक, मियोसिस बेटा ये भी बात सही है कि जैसे मियोसिस फर्स्ट खत्म होती है इंटरकाइनेसिस थोड़ी देर चलती है, तुरंत बेटा मियोसिस सेकंड स्टार्ट हो जाती। Nuclear membrane reappear by the end of prophase first, नहीं बेटा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो रीअपियर होगी वो या तो टीलोफेज फर्स्ट में होगी या फिर टीलोफेज सेकंड में होगी, याद है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है बेटा, थर्ड जो है ये रॉन्ग हो गया। तो only three is diplotene is recognized by dissolution, आपको मालूम है जो डिप्लोटीन में सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स जो होता है डिसोल्यूशन हो जाता है, ब्रेक हो जाता है बच्चों। तो इस जगह बेटा आंसर फर्स्ट जाएगा।
Final stage बेटा ये जो क्वेश्चन जो लिया गया है 146 जो क्वेश्चन लिया गया है 168 और 69 से लिया गया है। 168, 168, पेज नंबर 168 और 169 से लिया गया बच्चों, याद रखिएगा बेटा। Final stage of meiotic prophase first is final stage leptotene, zygotene, diplotene, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. तो डाइकेनेसिस बेटा इसकी होगी फाइनल स्टेज बेटा, ठीक। आंसर फोर्थ जाएगा, आंसर फोर्थ जाएगा। और 147 जो लिया गया है बेटा ये एक 163 से लिया गया है, पेज नंबर 163 से बच्चों लिया गया है। At which stage bivalent chromosome clearly appears tetrad, बेटा टेट्राड के रूप में अगर आप देखें तो ये एनसीईआरटी क्लियर लिखा है, जो ये है पैकेटीन स्टेज में। जो पैकेटीन स्टेज में टेट्राड अपीयर तो जाइगोटीन हो जाएगा, लेकिन बेटा ये क्लियर विजिबल आएगा पैकेटीन। 148 जो है क्वेश्चन सेकंड इसका आंसर जाएगा, और वो 168 से लिया गया है, पेज नंबर 168 से लिया गया। देखिए कितना इंपॉर्टेंट है पेज नंबर बेटा, ये ध्यान रखना वो पेज उतना ही इंपॉर्टेंट जिससे ज्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं बेटा, ठीक। क्रॉसिंग ओवर is, बच्चों देखिए 149 जो है क्रॉसिंग ओवर पैकेटीन होता है, रिकॉम्बिनेशन नोडुल बनते हैं, रिकॉम्बिनेशन नोडुल में रिकॉम्बिनेज एंजाइम होता है जो इस प्रोसेस को कैटलाइज करता है। तो मैं यहाँ पे जो हो जाएगा एंजाइम मीडिएटेड प्रोसेस हो जाएगी बच्चों, एंजाइम मीडिएटेड प्रोसेस हो गई है, ठीक है, आंसर थर्ड जाएगा। और 149 का जो क्वेश्चन है ये जो लिया गया 168 से लिया गया, 168 पेज नंबर 168 से लिया गया है। प्रोफेस फर्स्ट जो मियोटिक है इनकी कितनी सब division? 5, leptotene, zygotene, diplotene, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. Sanjay बेटा फिर सुन लीजिए, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकेटीन, डिप्लोटीन, डाइके, 5 सब स्टेज हो गई बच्चों, ठीक है। तो ये 5 याद रखेंगे। और इस जो 150 है ये जो लिया गया है 168 पेज से, पेज नंबर 168 से।
अब देखिए ये बायोमोलिक्यूल के क्वेश्चन है, ये आपको याद करना है बेटा। ऑर्गेनिक टिश्यू को जो है, जो एनालिसिस करते हैं ऑर्गेनिक टिश्यू, ठीक, इसके लिए जिस सॉल्वेंट के यूज किया जाता है उसका नाम होता है ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड। ये आपको याद रखना है बेटा। ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड में सैंपल को ले जाके उसको बेटा हम अलग अलग करते हैं, सेपरेट करते हैं, और जो उसमें ऐसे सॉल्युबल और इनसॉल्युबल चीज प्राप्त होती, ये चीज आप लोगों ने पढ़ी बेटा। तो इस जगह 151 का बेटा आंसर फर्स्ट होगा, ठीक। और ये जो लिया गया है पेज नंबर 142, पेज नंबर 142 से लिया गया है बेटा। देखिएगा, from chemistry point of view biomolecule which have aldehyde and ketone. देखिए एल्डिहाइड एंड कीटोन बच्चों देखिएगा, ये जो पाए जाते कार्बोहाइड्रेट है, जैसे ग्लूकोज में एल्डिहाइड ग्रुप है, फ्रक्टोज में कीटोन ग्रुप है, आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार देखा जाए तो ये जो हो गया कार्बोहाइड्रेट इस जगह होगा। और 152 का जो क्वेश्चन लिया गया है ये लिया गया है पेज नंबर 143 से, page number 143 NCERT page number 143 से लिया गया है बच्चों। Natural amino acid present in protein है, बच्चों देखिएगा, amino acid present in protein है। आपको मालूम है कि जो अमीनो एसिड होते हैं ये मेथेन के डेरिवेटिव होते हैं बच्चों, ठीक है। और उनमें एक आर ग्रुप होता है, दूसरा एच होता है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है और बेटा एमिनो ग्रुप होता है। तो इसमें बेटा अगर आप देखेंगे तो 153 में आप देखेंगे तो एमिनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप सेम कार्बन से जुड़े होते हैं। मान लीजिए ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप हो गया, ये एमिनो ग्रुप हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, ये are group alkyl group हो गया, तो एक ही कार्बन ग्रुप से बेटा जुड़े होते हैं। तो इसका आंसर जाएगा सेकंड बेटा। और 153 जो लिया गया है ये लिया गया है एनसीईआरटी के पेज नंबर 143, पेज नंबर 143 से लिया गया। पॉइंट याद रखो बेटा, ठीक। Which of the following natural sorry बेटा, which of the following neutral amino acid, neutral amino acid बेटा देखिएगा ये जो है एरोमेटिक हो गई, ये एरोमेटिक हो गई, ये बेटा जो हो गई बेटा एसिडिक अमीनो एसिड हो गई, और वैलिन जो हो गई बेटा ये न्यूट्रल अमीनो एसिड होती। इसमें एमिनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप दोनों होते हैं, इसलिए इसे न्यूट्रल अमीनो एसिड कहेंगे। 154 जो लिया गया है पेज नंबर 144, पेज नंबर 144 से लिया गया है बेटा, ठीक है। Heterocyclic single ring structure present in, बेटा हेट्रोसाइक्लिक जो सिंगल रिंग है उसके लिए आपको याद रखना है बेटा, इसका एक फार्मूला होता है Pu2 pi 1, मतलब प्यूरिन में दो रिंग होती हैं, पायरिमिडिन में एक रिंग होती है बेटा। अब आप देख लीजिए बेटा, प्यूरिन में दो रिंग है, हेट्रोसाइक्लिक तो दोनों हो गए, सिंगल रिंग तो इसके मतलब पायरिमिडिन होगा। 155 का जो होगा आंसर सेकेंड होगा, ठीक है। पायरिमिडिन जैसे आपने पढ़ा होगा यूरेसिल होता है, थायमीन होता है, तो ये सब पायरिमिडिन में बेटा आते हैं बच्चों, ठीक है। तो 155 का सेकेंड बेटा, तो ये लिया गया है 144, पेज नंबर 144 NCERT से लिया गया है। फैटी एसिड बच्चों ध्यान दो, फैटी एसिड में बेटा देखिएगे अगर एक बॉन्ड है तो सैचुरेटेड है, दो बॉन्ड है तो अनसैचुरेटेड है बेटा, दोनों ही प्रकार की फैटी एसिड्स पाई जाती हैं, तो ये सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड दोनों होगी। 156 जो है ये पेज नंबर 144 से लिया गया, पेज नंबर 144, ठीक बेटा। 157 देखिए बेटा, एल्किल ग्रुप में पूछा गया arachidonic acid, alkyl group of plus COH की बात की जाती है, तो इसमें बेटा 20 जो होते हैं टोटल नंबर ऑफ जो कार्बन होते हैं 20 होते हैं। अब उसने एल्किल ग्रुप पूछा तो एक कार्बन हट जाएगा, तो बेटा 19 कार्बन इसका आएगा बेटा, ठीक है बच्चों। टोटल 28 होते हैं, कार्बोक्सिलिक ग्रुप साइज होते हैं, कार्बोक्सिलिक ग्रुप को हटा देंगे बेटा तो एक कार्बन कम, तो 19 आएंगे बेटा। 157 जो क्वेश्चन लिया गया है ये 144 से लिया गया है, पेज नंबर 144 से बच्चों लिया गया है।
बेटा ये क्वेश्चन आपको याद करना है मेरे बच्चों। देखिएगा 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 यहाँ पे phosphorylation और organic compound present in lecithin, बेटा जो मेम्ब्रेन सेल मेम्ब्रेन में पाई जाती, इसमें आप देखिएगा इसमें एन से जो होते हैं मेथिल मेथिल तीन मेथिल जुड़े होते हैं, ये पहला पॉइंट याद रखना। और फास्फोरस के साथ बेटा OH और ऑक्सीजन जुड़ी होती है, पॉइंट याद रखना, ठीक है। ये पहचान है बच्चों। तो देखिए तीन है मेथिल नहीं, यहाँ CH3 और NH2 आ गया, गलत हो गया बेटा। इसमें देखिएगा इसमें तीन मेथिल ग्रुप है लेकिन यहाँ फास्फोरस नहीं, ये गलत हो गया बच्चों। यहाँ पे देखिएगा फास्फोरस है, OH है, लेकिन यहाँ पे तीन मेथिल नहीं आ रहा, ये गलत हो गया बच्चों। इस हिसाब से आंसर 4 जाए, ये पहचान है बेटा, इसको आप देख लीजिएगा और इसको आप आइडेंटिफाई करेगा तुरंत बेटा जो होगा ये लेसाइथिन का स्ट्रक्चर होगा। और ये जो लिया गया है NCERT के पेज नंबर 145 से लिया गया है, पेज नंबर 145 से क्वेश्चन बच्चों लिया गया है। हेट्रोसाइक्लिक डबल रिंग, बच्चों देखिए हेट्रोसाइक्लिक डबल रिंग की बात अगर की जा रही है बेटा, तो अभी आपको मैंने बताया था Pu2 pi 1। अब देखिए इसमें हो जाएगा प्यूरिन, तो 159 जो है, 159 जो है इसका प्यूरिन हो जाएगा। और बेटा ये और पेज नंबर ये 145 से क्वेश्चन लिया गया है बच्चों। Secondary metabolite which are used in drug, बच्चों देखिएगा ड्रग के रूप में बेटा देखिए ये आपको याद करना है बेटा, जो है विनब्लास्टिन होती, करक्यूमिन होती, ये यूज की जाती। इस जगह बेटा जो होगा ये सेकेंड जो है विनब्लास्टिन करो, आंसर फोर्थ जाएगा बच्चों। और ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं। 160 जो है ये लिया गया है पेज नंबर 146 से, पेज नंबर 146 से बेटा लिया गया है, ठीक बच्चों। Types of bond present in nucleic acid, nucleic बेटा देखिए मैं अगर ऐसे दिखाऊं, ये मान लीजिए मैंने डीएनए को दिखाया बेटा, शुगर फॉस्फेट शुगर फॉस्फेट, ये ईस्टर बॉन्ड हो गए, ईस्टर बॉन्ड हो गए बेटा। शुगर से बेटा बेस जुड़ी हो गई, ये ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड हो गए, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड हो गए। और बेस टू बेस अगर देखा जाए तो हाइड्रोजन बॉन्ड हो गए। ठीक बच्चों, देखिएगा शुगर फॉस्फेट ईस्टर है, शुगर बेस ग्लाइकोसिडिक है, base to base hydrogen bond. तो इस जगह बेटा आंसर जाएगा चौथा जाएगा। 161 जो है ये पेज नंबर 146 से लिया गया है। पेज 15% होती बेटा, लिपिड जो होती है 2% होती बच्चों, कार्बोहाइड्रेट जो होती है 3% होती है, न्यूक्लिक एसिड जो होता है ये बेटा 5 से 7% होता है, आयंस जो 1% होता है। अब आप देखिए इससे अगर देखें तो ये पहला आंसर जा रहा है बच्चों, ठीक है। तो ये जो होगा आप इसे याद करें, परसेंटेज है बेटा। 162 का जो क्वेश्चन लिया गया है ये लिया गया है 147 पेज नंबर से, 147 पेज नंबर 147 से लिया गया है बच्चों। ट्रू अबाउट ग्लूट 4 बेटा ये जो होती है ये बेटा जो है प्रोटीन होती है और ये ग्लूकोज की परमेबिलिटी को डिसाइड करती है बेटा, enable the glucose transport in the cells. तो ये होता है ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट 4, पूरा नाम है ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट 4 होता है बेटा, और इसका आंसर फर्स्ट जाएगा। और जो 163 है ये जो लिया गया है 147 NCERT page number 147 से लिया गया है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट बेटा आगे आ रहे हैं 164 में आप देखेंगे बच्चों, देखिएगा right hand card is reducing agent, left hand card non reducing agent. बेटा ये जो बात है ये ग्लाइकोजन के लिए है, ग्लाइकोजन के लिए आपने पढ़ा होगा मालिक। Left hand is called reducing, right hand non reducing is wrong. Glycogen more branch in than starch, ये बात सही है बच्चों। स्टार्च हेलिकल है, डबल हेलिकल नहीं है बच्चों, हेलिकल होता है, तो ये बात भी गलत हो गई। इस हिसाब से देखा जाए इसमें जो है फर्स्ट आंसर करेक्ट होगा, फर्स्ट आंसर करेक्ट होगा बेटा यहाँ पे।
ठीक बच्चों। और ये जो 164 जो लिया गया है ये 148 से लिया गया है, 148 से। और ये भी देखिए ऑल पॉलीमर्स are homopolymer, नहीं बेटा, कुछ ऐसे होते हैं जैसे आपने देखा होगा म्यूरेमिक एसिड है या बैक्टीरिया की सेल वॉल है, वो हेट्रोपॉलीमर है, तो ये बात भी गलत हो गई। तो आंसर पहला गया यहाँ पे। Which of the following amino acid not aromatic amino acid? बच्चों देखिएगा यहाँ पे देखिए ट्रिप्टोफैन एरोमेटिक है, tyrosine aromatic, phenylalanine aromatic, lysine aromatic नहीं है, तो इस जगह आंसर फर्स्ट जाएगा। 165 बेटा आंसर फर्स्ट होगा इसका। पेज नंबर जो है 144, पेज नंबर 144 से लिया गया है बच्चों। मोस्ट एबंडेंट प्रोटीन बेटा रुबिस्को होती है, रिबुलोज बिसफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज पूरा नाम है, और ये क्लोरोप्लास्ट में पाई जाती है, और इसका मेजर रोल जो होता है फोटोसिंथेसिस में होता है और फोटो रेस्पिरेशन में होता है। वो चीज आप आगे पढ़ेंगे। तो इस जगह बेटा देखिएगा, इस जगह देखा जाए तो आंसर जो उसमें रुबिस्को ऑक्सीजनेज और कार्बोक्सिलेज दोनों, तो आंसर ये तीसरा जाएगा। 166 आंसर थर्ड बेटा, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन लिया गया है ये 148 से लिया गया है, पेज नंबर 148 से बच्चों लिया गया है बेटा। ये आइडेंटिफाई करना हमें ग्रुप को बेटा, देखिएगा, ठीक है, अच्छे समझना बेटा। ये जो चित्र दिया गया है बेटा, ये दिया है कोलेस्ट्रॉल का दिया गया। कोलेस्ट्रॉल में याद रखना 3 hexagonal ring attach to 1 pentagonal ring, 1 hexagonal ring minimum OH group, एक OH ग्रुप जरूर होगा और इसका चैन पाई जाएगी। देखिएगा 3 hexagonal ring with pentagonal ring with chain is OH group. ये जो इसमें पाया जाएगा उसे हम कोलेस्ट्रॉल कहेंगे। 167 का जो आंसर होगा बेटा ये सेकंड होगा, और 167 जो ये लिया गया क्वेश्चन पेज नंबर 145 से लिया गया, पेज नंबर 145 से लिया गया बेटा। Most abundant biomolecule in living organism बच्चों देखिए मोस्ट एबंडेंट बायोमोलिक्यूल लिया गया है। आपको मालूम है बायोमोलिक्यूल में अगर आप ध्यान दें कि लिविंग और सेल के अंदर पूछा गया, अभी आपसे मैंने बात की है कि उसमें आप देखेंगे तो वाटर तो 70-80% होता है बच्चों, ध्यान दो, लेकिन आप ध्यान देंगे जो वाटर है वो 70 to 90% हो गया, 70 to 90% हो सकता है। न्यूक्लिक एसिड जो होता है 5 to 7% होता है बच्चों, याद रखना है बेटा। और जो प्रोटीन जो होता है बच्चों ये होता है 10 to 15% हुआ, 10 to 15% हुआ। कार्बोहाइड्रेट अप्रॉक्स 2% होता है बेटा, ठीक, 2 और 3%, 3% बेटा होता है। देखिएगा अब आप बताओ तो सबसे ज्यादा बायोमोलिक्यूल कार्बन हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल जो सेल के अंदर पाए जाते हैं उन्हीं को हम बायोमोलिक्यूल कहते हैं, या carbon molecule in a cell is living being is known as biomolecule. तो इस जगह पे बेटा आप देखिएगा तो ये तो हो ही नहीं सकता बायोमोलिक्यूल, तो इनऑर्गेनिक हो गया बेटा। न्यूक्लिक एसिड, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट देखें तो सबसे ज्यादा प्रोटीन हो गई, उससे कम न्यूक्लिक एसिड हो गया, उससे कम कार्बोहाइड्रेट हो गया। तो इस जगह आंसर जाएगा प्रोटीन। और 168 जो क्वेश्चन जो है टॉक्सिन्स होते हैं, सेकेंडरी मेटाबोलाइट और टॉक्सिन है, ठीक। तो इसका आंसर जो जाएगा बेटा ये तीसरा आंसर जाएगा, ठीक है। और बच्चे देखेंगे ये which of the following terpenoids, देखिए टर्पीन, टर्पीन जो होगा बेटा मोनोटर्पीन होगा, डाइटर्पीन होगा और जिबरलिन होता है, ये और ये इंडोल डेरिवेटिव होता है बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बेटा जो जा रहा है बेटा, तो monoterpene, diterpenes and gibberellins, answer जाएगा ABC, ABC जो होगा, और ये आंसर फर्स्ट होगा। 170 का जो होगा ये आंसर बेटा फर्स्ट होगा, ABC याद रखना है बेटा। और ये जो लिया गया है, ठीक, ये पेज नंबर 146 से लिया गया है, पेज नंबर 146 से बच्चों लिया गया है। कैसे चल रहा है बेटा? ठीक है, पानी दे दो एक बार बेटा। देखिए फंक्शन ऑफ प्रोटीनेशियस रिसेप्टर, बेटा जो रिसेप्टर जो होते हैं हमेशा प्रोटीन के बने होते हैं बेटा, याद रखिएगा। तो स्मेल हो, टेस्ट हो, हार्मोन हो, या इसका आंसर आ जाएगा। 171 जो है बेटा, 171 जो लिया गया है बेटा 147 से, पेज नंबर 147 से, पेज नंबर 147 से लिया गया है बेटा, ठीक है।
देखिए इंसुलिन ये प्रोटीन है तो अमीनो एसिड हो जाएगा। इनुलिन ये कार्बोहाइड्रेट है और फ्रक्टोज का पॉलीमर होता है, ठीक है, डेलिया एलिया के रूट से प्राप्त होता है, ठीक। तो यहाँ पहला आंसर जाएगा 171 का बेटा फर्स्ट होगा, 172 का फर्स्ट होगा, और 172 जो लिया गया है बेटा ये लिया गया है पेज नंबर 148 से, पेज नंबर 148 से लिया गया बेटा। Which of the following is correct option? देखिए बच्चों 173 जो है इसे देखिएगा, पॉलीसैकेराइड लॉन्ग चैन होता है, सही है। सेलुलोज होमोपॉलीमर चूंकि ग्लूकोज के ही मॉलिक्यूल्स बनता है, सही है। स्टार्च ब्लू कलर देता है हेलिकल कारण, ये बात सही है। आंसर ऑल ऑफ the 173 का बेटा जो आंसर जाएगा वो चौथा जाएगा, पेज नंबर 148, पेज नंबर 148 जाएगा बच्चों। Which are following correct option? Peptide bond found in protein, पहली बात सही आ गई बेटा। पेप्टाइड बॉन्ड जो होते हैं प्रोटीन पाते हैं और ये CONH bond होते हैं, ये पॉइंट याद है, पेप्टाइड बॉन्ड होता है, कार्बोहाइड्रेट में नहीं होते हैं। Protein found in nucleic acid नहीं होता ना ना। तो बेटा इसका आंसर पहला जाएगा। 174 का जो है ये पेज नंबर 147 से लिया गया, पेज नंबर 147 से बच्चों लिया गया है। प्योर प्रोटीन should normally है, बच्चों देखिएगा, देखिए टू एंड्स होते हैं बेटा, आपको मालूम है जो प्योर प्रोटीन होता है वो लेफ्ट एंड जो होता है, लेफ्ट एंड जो होता है बेटा, लेफ्ट एंड हो गया, ये फर्स्ट होता है, ये फर्स्ट एंड होता है, और यहाँ पे एन एमिनो ग्रुप होता है, तो इसे एन टर्मिनल कहते हैं, एन टर्मिनल। जो राइट एंड है ये लास्ट अमीनो एसिड पाई जाती है, लास्ट अमीनो एसिड होती है बेटा, ये सी टर्मिनल होता है, सी टर्मिनल। तो इस हिसाब से बेटा आप देखिएगा, अगर मैं यहाँ बनाऊं तो ये अमीनो एसिड बनाई, ये एन टर्मिनल हो गया, ये सी टर्मिनल हो गया, एन मतलब अमीनो ग्रुप हो गया, सी मतलब कार्बोक्सिलिक ग्रुप हो गया, ठीक है बच्चों। तो इस जगह जो 175 है ये बेटा जो है ये पेज नंबर 147 से लिया गया है, ठीक है, पेज नंबर 147 से लिया गया है बच्चों।
Many elements are found living organism either free or in the form of compounds. One are the not found in living organism. बेटा याद रखना, देखिएगा सोडियम होता है, आयरन होता है, मैग्नीशियम होता है, सिलिकॉन होता है। सिलिकॉन जो होता है अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है बच्चों, ठीक है। और ये जो है ये क्या हो गया भैया, लाइट गई, फिर नहीं चल पाएगा,
हाँ सर। हेलो। हाँ सर। ये आईपीएल वाली क्या बता रहे, क्या बता रहे, रैपिड फायर वाला सब बता रहे।
कैसे चलेंगे बेटा? हम दिखाएंगे इसे, ठीक बेटा, इसे बंद कर दो बेटा। Which of the following is aromatic amino acid? देखिए टायरोसिन भी एरोमेटिक है, फिनाइलेनिन भी है, फिनाइल एलेनिन एलेनिन होता है बेटा, ठीक है। ट्रिप्टोफैन आला देवा। 178 का फोर्थ आंसर जाएगा बेटा, 178 फोर्थ होगा, ठीक। 179 देखिए, which of the following option correct lipid? Lipids are generally water soluble, lipids are may be simple fatty acid, fatty acid and has a carboxyl group attached to R group. वो जो तो 179 का जो होगा बेटा ये B and C, मतलब ये होगा लिपिड में भी simple fatty acid, fatty acid carboxyl group R group से जुड़ा होता है बेटा, आंसर ये जाएगा। यहाँ ABC होता तब इस हिसाब से आना चाहिए बच्चों, ठीक। 179 जो लिया गया है 147 से, 147 पेज से लिया गया बेटा। Which of the following correct for protein? Proteins are polypeptide सही है, ठीक। Proteins are linear chain amino सही है। Proteins are monomer of, proteins is monomer नहीं, मोनोमर नहीं बेटा, पॉलीमर होता है बेटा, ठीक है। और प्रोटीन is a heteropolymer, तो फिर
नहीं
ठीक बेटा, तो 179 का बी एंड सी करेक्ट होगा बेटा। ठीक बच्चों, 179 जो लिया गया है 147, पेज नंबर 147 से लिया गया है। Which of the 180, which of the following correct for protein? Protein are polypeptide correct, protein are linear chain of amino acid correct, protein monomer of नहीं, या पॉलीमर होता है बेटा। तो इस जगह पे अगर आप आंसर देखेंगे 180 का पहला, दूसरा, चौथा सही है, ये सही है, पहला, दूसरा और चौथा आंसर फर्स्ट जाएगा। और ये लिया गया है पेज नंबर 147 से, पेज नंबर 147 से लिया गया बेटा। Which of following correct option, amino acid are organic compound, बिल्कुल सही है बेटा। ठीक है, देखेंगे amino acid are containing amino group NHD group, आप सेम का ये भी बात सही। अमीनो एसिड are substitute ethane नहीं बेटा, ये मेथेन होता है, ये बात गलत हो गई बेटा। ठीक है, तो ये बात गलत हुई, तो ये सही हुआ, तो आंसर इसका ये जाएगा, चौथा जाएगा। और ये जो लिया गया है 181 जो लिया है पेज नंबर 143 से लिया गया, पेज नंबर 143 से लिया गया है बच्चों। ठीक है बेटा। Which of the following correct for glycerol? Glycerol is a simple lipid, बच्चों याद रखना बेटा, सिंपल लिपिड होता है। ठीक, और ये ट्राईहाइड्रोक्सी प्रोपेन कहलाता है बेटा बच्चों। और ग्लिसरॉल जो है one secondary alcoholic group present, सही है। CH2OH, देखिए ग्लिसरॉल में CH2OH होता है, CHOH होता है, CH2OH होता है, ये प्राइमरी ये सेकेंडरी हो गया, CHOH ये सेकेंडरी, तो इस जगह आंसर फोर्थ जाएगा बेटा। 182 जो लिया गया है वो पेज नंबर 144 से लिया गया, पेज नंबर 144 से लिया गया बच्चों। ठीक है। Which of the following is incorrect? 183 जो है देखिएगा, देखिए बेटा यहाँ पे लिपिड्स फास्फोलिपिड हो सकता है। लिपिड फाउंड सेल मेम्ब्रेन, ये भी बात सही है। Lecithin not example of lipid, बेटा ये गलत है। लिसाइथिन is a phospholipid है, मेम्ब्रेन में पाया जाता है। सब लिपिड में फास्फोरस जैसे फास्फोलिपिड हो गया, तो इस जगह ये इनकरेक्ट में आंसर तीसरा जाएगा बच्चों। और 183 जो लिया गया है पेज नंबर जो है 144 से लिया गया, पेज नंबर 144 से लिया गया है बेटा। Which of the following is incorrect, बच्चों देखो, देखिए Adenosine, guanosine, cytidine and nucleoside, very good, सही है, ठीक है। एडेनिलिक एसिड, थाइमिडिलिक एसिड, ये न्यूक्लियोसाइड नहीं बेटा, ये न्यूक्लियोटाइड है बच्चों, याद रखिए ये बात बड़ा गलत हो गई। डीएनए आरएनए न्यूक्लियोटाइड्स का पॉलीमर सही है। DNA RNA function of genetic material, ये भी बात सही है, ठीक है। आरएनए जेनेटिक मटेरियल वायरस में होता है, डीएनए जो होता है डीएनए है सेल और वायरस दोनों पाया जाता है। 184 जो हो गया सेकंड हो गया, ठीक। तो पेज नंबर 144 याद रखा बेटा, इससे लिया गया है। 185 बच्चों देखिए 185 जो है इसमें आप देखेंगे which are the following correct, ठीक। Protein transport nutrient across the cell membrane, ये बात सही है, ट्रांसपोर्टर प्रोटीन पे काम करती है बेटा। ऑल प्रोटीन फाइट नहीं बेटा, सभी तो नहीं करती बच्चों, ठीक है, केवल एंटीबॉडीज करती हैं। ऑल प्रोटीन are hormones, ये बात भी नहीं है। सम प्रोटीन are enzymes, बच्चों देखिएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बेटा 185 का जो हो गया, अगर आप देखें तो चौथा क्वेश्चन आंसर जा रहा है। और जो ये लिया गया है, ये लिया गया है एनसीईआरटी पेज नंबर 147 से, पेज नंबर 147 से लिया गया बेटा। Which of the following is amino sugar, बच्चों देखिएगा बेटा एमिनो शुगर में अगर आप ध्यान देंगे तो glucosamine is a amino sugar. 186 second, 186 second, और एमिनो शुगर से बनता बेटा काइटिन। आपको मालूम है ये आर्थ्रोपोडा और फंजाई में ये चीज पाई जाती है। फंजाई की सेल वॉल काइटिन, आर्थ्रोपोडा की बॉडी वॉल जो है काइटिन की बनी होती है और ग्लूकोसामीन का ही पॉलीमर होता है। तो ये आंसर सेकंड जाएगा बेटा। और ये 186 जो लिया गया है पेज नंबर 149 से, पेज नंबर 149 से लिया गया है। देखिएगा ट्रू अबाउट न्यूक्लियोटाइड शार, देखिए बच्चों न्यूक्लियोटाइड में 3 Three chemically distinct components पाए जाते हैं, बेस होता है, शुगर होता है, फॉस्फेट होता है। तो बेटा इसका आंसर जाएगा सेकेंड, 187 सेकेंड होगा और 149 पेज से लिया गया, पेज नंबर 149 से बेटा लिया गया है। Protein portion of enzyme is can be called is apo enzyme कहते हैं बेटा। जो देखिएगा प्रोटीन पोर्शन को एपो एंजाइम कहते हैं और ये को एंजाइम जो है और ये प्रोस्थेटिक ग्रुप है, ये को फैक्टर के अंतर्गत आते हैं। और मेटेलिक आयंस ये बेटा जो होते हैं ये एंजाइम की कैटालिटिक एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं, तो एपो एंजाइम हो जाएगा। 188 जो है ये 159 पेज से लिया, पेज नंबर 159 से लिया गया बेटा। True about primary structure of amino acid, बेटा कौन सी बात अमीनो एसिड के लिए सही है? देखिएगा बच्चों दें, अभी मैंने आपसे बात की थी कि जो इसमें जो होता है सी टर्मिनल अमीनो ये लास्ट में होता है। देखिए एन जो है, एन जो पहला है, सी टर्मिनल लास्ट होता है, तो बेटा N for amino group, C for carboxylic group हो गया। तो एन, तो इसमें जो 189 का जो बेटा आंसर जाएगा वो सेकंड जाएगा बेटा, ठीक है बेटा, ठीक। C terminal amino represent the last amino acid और first is N, C for carboxyl, N for amino. और ये 189 जो लिया गया है 149 पेज से, पेज नंबर 149 से लिया गया है बेटा। True about the helix of protein, बच्चों देखिएगा 190 जो है ये जो है इसका जो होगा आप देखेंगे, देखो only right handed helix present some region of protein, some region को आपको ध्यान देना है बेटा, ठीक है, सभी जगह नहीं होता है बेटा। तो इस जगह बेटा आंसर तीसरा जाएगा 190, और 190 के जो हो जाएगा ये लिया गया पेज नंबर 150 से, पेज नंबर 150 से लिया गया बेटा। Structure which absolute necessary for many biological activity, plus biological activity को कंट्रोल एंजाइम करते हैं और एंजाइम जो होता है वो टर्सरी स्ट्रक्चर को शो करता है बेटा, ठीक है। तो इस जगह बेटा जो जाएगा टर्सरी स्ट्रक्चर हो जाएगा। और 191 जो है ये पेज नंबर 150 से लिया गया है, पेज नंबर 150 से लिया गया क्वेश्चन याद रखेंगे बच्चों।
Two sub unit of alpha type and two sub unit of beta type together constitute जो है ये क्वार्टनरी स्ट्रक्चर हीमोग्लोबिन का बनाते हैं बेटा, ये क्वार्टनरी स्ट्रक्चर बनाते हैं हीमोग्लोबिन का। ये आंसर इसका चौथा हो जाएगा। 192 जो होगा ये फोर्थ होगा बेटा। ठीक बच्चों, नेक्स्ट बेटा ये जो क्वेश्चन लिया गया है पेज नंबर 151 से, पेज नंबर 151 से लिया गया है। 193 बच्चों देखेंगे 193 है जो Y जो है ये टायरोसिन को करता है, E जो है ग्लूटामिक एसिड को करता है बेटा, आपको याद रखना है बेटा। ठीक है, 193 आंसर सेकंड जाएगा। ठीक है, पेज नंबर 150, पेज नंबर 150 आएगा बेटा। Sequence of amino acid, positional information amino acid, protein is called. बच्चों ध्यान रखना जो ये होगा ये जो बताएगा primary structure of protein, primary structure of protein helical secondary होता है, टर्सरी जो होता है एक्टिव होता है, क्वार्टनरी जो होता है ये कई प्रोटीन के पॉलीपेप्टाइड के एसोसिएशन बनता है। तो जो ये हमें अमीनो एसिड का सीक्वेंस मिलता है वो प्राइमरी स्ट्रक्चर से मिलता है बेटा। ठीक, ये 149 से लिया गया है, पेज नंबर 149 से लिया गया है बच्चों। Which of example dehydration by bond synthesis, बेटा देखिए डिहाइड्रेशन से बेटा पेप्टाइड बॉन्ड भी बनता है, ग्लाइकोसिडिक भी बनता है और फास्फोडाइस्टर भी बनता है। तो 195 का जो होगा बेटा ये आला दो, और पेज नंबर 151 से लिया गया, पेज नंबर 151 से लिया गया बेटा। देखिएगा B DNA have 9 nitrogenous base present in one pitch of DNA double helix, then what will be the angle of rotation present between two base pair। बेटा देखिएगा अगर इसको आपको निकालना बच्चों देखेंगे तो 360 जो होगी, देखिए बच्चों 360 जो एक पिच में घूमता है और टोटल जो होता है बेटा 9 आ जाएगा। अगर आप इससे डिवाइड करोगे बेटा तो जो ये आएगा ये लगभग लगभग जो आएगा आपका ये 40 के अप्रॉक्स आएगा, 9 9 9 चौको 36, 40 के लगभग आएगा, तो आंसर फर्स्ट हो जाएगा बेटा। ठीक है, और 196 जो लिया गया है ये पेज नंबर 152 से लिया गया, पेज नंबर 152 से।
देखिएगा peroxidase and catalase haem group जो है बेटा, ये जो होते हैं ये प्रोस्थेटिक ग्रुप होते हैं बेटा, और ये जो कैटलेज एंजाइम में काम करते हैं, तो ये हो जाएगा इस कैटलेज एंजाइम में ये prosthetic group peroxidase and catalase में हीम ग्रुप जो हो गया, ये जो एक्ट करेगा प्रोस्थेटिक ग्रुप के रूप में, ये आपको याद रखना। परऑक्सीडेज में तो आंसर 197 सेकेंड जाएगा, ठीक है बेटा। 159 पेज नंबर, 159 पेज नंबर हो जाएगा। Metabolic reaction present living world, ये देखिएगा 198 जो है ये जो लिया गया है, आर्क जो भी है ये सभी जो हैं कैटलाइज बाय एंजाइम्स, इसको कैटलाइज करेंगे एंजाइम्स बेटा। और जो ये लिया गया है पेज नंबर 152 से, पेज नंबर 152 से लिया गया है बेटा, ठीक है। 199 देखेंगे बच्चों, when cholesterol is formed from acetic acid, बेटा देखिए कोलेस्ट्रॉल का जो फॉर्मेशन जो होता है वो एनाबॉलिक होता है, पहली चीज एनाबॉलिक होता है, बायोसिंथेटिक होता है, कैटलाइज बाय एंजाइम होता है, ठीक है। ये कैटाबॉलिक नहीं है क्योंकि हाई मॉलिक्यूलर वेट बन रहा है, तो आंसर इसका चौथा जाएगा बच्चों, ठीक चौथा। 199 जो लिया गया है पेज नंबर 153 से लिया गया है, पेज नंबर 153 से लिया गया है। नेक्स्ट बड़ा लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, ठीक, vitamins as essential component present in cofactors. The vitamins जो होते हैं बेटा ये जो पाए जाते हैं बेटा कोएंजाइम के रूप में पाए जाते हैं। किसके रूप में होते हैं बेटा? कोएंजाइम के रूप में, कोएंजाइम के रूप में। और ये एक बेटा एक प्रकार से बेटा जो है कोफैक्टर का काम करते हैं, एंजाइम की एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं। तो इस जगह आंसर फर्स्ट जाएगा बेटा। Thank you बेटा, आप लोगों ने बहुत सहयोग किया। अब आप यहाँ पे बेटा देखिए, इनको देखेंगे और क्वेश्चन जो पेज नंबर बताए हैं इनको आप वहां से देखिए कहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन आ रहे हैं बेटा, समझे बच्चों? ठीक बेटा, thank you बेटा, गुड नाइट। कपिल कितने देख रहे?